हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आप सभी को मकर संक्रांति पर्व की हार्दिक बधाई व अनंत शुभकामनाएं हैं। और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं 15 जनवरी के पंचांग, Rashifal और महा उपाय की। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार छिहत्तर मास चल रहा है माघ का, तिथि कृष्ण पक्ष की पंचमी की तिथि है, बुधवार का दिन है, नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी, योग है शोभन और करण है तैतिल। और व्रत पर्व और त्योहार की अगर बात करते हैं तो मकर संक्रांति का पर्व आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं Rashifal की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को संतान की सफलता से आपके उत्साह में वृद्धि होगी, संतान की मनोकामनाएं पूरी होंगी। गुड़ खाकर के आज आपको अपने शुभ काम पर निकलना चाहिए और वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से धीरे गति में करना चाहिए। वृषभ राशि, दाम्पत्य जीवन की समस्याओं को सुलझाने में आज आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। धार्मिक कार्य, तीर्थ यात्रा, विवाह आदि का आयोजन आपको संतोष प्रदान करेगा। जब भी अपने घर से निकलें किसी शुभ काम के लिए तो मां लक्ष्मी की पूजा करके और मुख में मिश्री रख करके निकलना चाहिए। क्रोध करने से बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य में गड़बड़ी का योग बनता है। सचेत रहें, तनावग्रस्त आप आज न हो, तनाव से बचना चाहिए। इलायची खा करके घर से निकलें, भगवान गणेश की पूजा आराधना करें और किसी भी तरीके के वाद विवाद में पड़ने से बचें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए कोई शुभ सूचना आज आपको प्राप्त हो सकती है। जीवन साथी के साथ इस समय आपका कुछ व्यवहार जो है कठोर हो सकता है, तो अपने व्यवहार को सौम्य रखिए। घर से निकलते समय पान का एक साबुत पत्ता अपने साथ रख करके लेकर के निकलना आपके लिए आज बहुत अच्छा टोटका हो सकता है और किसी की निंदा करने से आज आपको बचना चाहिए। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए घर से संबंधित भूमि भवन विषयों को छेड़ना इस समय आपके लिए उचित नहीं होगा। भगवान भोलेनाथ की आराधना करें और भाई बंधु के साथ वाद विवाद से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके प्रयासों से पारिवारिक मतभेद में कमी हो सकती है। एक चुटकी जीरा खा करके आपको रख, निकलना चाहिए आज, तो आज आपका दिन शुभ होगा। आत्मविश्वास में कमी मत होने दीजिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए निकटवर्तियों और संबंधियों के साथ आपके रिश्तों में कुछ तनाव आ सकता है, कुछ खटास आ सकती है, तो अपने व्यवहार को, अपने रिश्तों को बचाने पर ध्यान दीजिए। दही चीनी खा करके निकलना आज आपके लिए बहुत ही शुभ होगा। किसी से रुपए पैसे उधार लेने से आज आपको बचना चाहिए। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए कोर्ट कचहरी के मामलों से आज आपको दूर रहना आपके लिए हितकारी होगा। आपकी बच्चों से जुड़ी हुई लालसा आज पूरी हो सकती है। हनुमत आराधना करें और निवेश से आप बचें। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए तनाव को दूर करने के लिए आपको पहले से अधिक समय अपने परिवार को देने का प्रयास करना चाहिए। केसर के दो दाने मुख में रख करके निकलेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। सोच समझ करके निर्णय लेना चाहिए। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार में सुख की कमी, अशांति और परेशानी का कारण बन सकती है। एक छोटा टुकड़ा अदरक का मुख में रख करके निकलेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। पार्टनर से झगड़ा संभावित दिखाई देता है, उसे आपको अपनी सूझबूझ से, समझदारी से बचाना चाहिए।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए इस समय आपके जीवन साथी का व्यवहार आपके प्रति बेहद कठोर हो सकता है। लौंग अपने साथ खा करके निकलना या रख करके निकलना आपके लिए लाभकारी रहेगा। किसी का दिल दुखाने से आपको बचना होगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए उदासीनता को त्याग करके धैर्यपूर्वक कार्य करें, समाधान निकलेगा। मीठा खा करके, कुछ भी मीठा खा करके घर से निकलेंगे तो आज आपका दिन शुभ होगा। मानसिक थकान और उदासीनता को आज आप अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए। तो दोस्तों, ये तो बात रही बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं मकर संक्रांति पर किए जाने वाले कुछ बेहद अचूक, बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही लाभकारी उपाय और टोटके, जिनको करके आप अपने पूरे साल को बहुत ही सुखद, बहुत ही शुभ और बहुत ही सफलतापूर्वक अपना साल बिता सकते हैं और साल में सफल रह सकते हैं, संतुष्ट रह सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है वो टोटके। मकर संक्रांति पर अगर आप ये टोटके करेंगे तो आपको धन की कमी यानी पैसों की कमी नहीं होगी। मकर संक्रांति पे ये उपाय करने से आप अपनी आर्थिक समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। जब भी आप आर्थिक समस्याओं से घिरें तो आपको कुछ ऐसे उपाय करना चाहिए जिससे आपको फायदा मिले। तो उनमें से मकर संक्रांति की जो तिथि है वो बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि है। इस तिथि पर आप स्नान दान करने के साथ साथ कुछ उपाय और टोटके भी अपने भाग्योन्नति के लिए करें तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। मकर संक्रांति का जो पर्व होता है वो दान पुण्य स्नान का पर्व मात्र नहीं है, बल्कि यह जीवन में परिवर्तन लाने का भी पर्व होता है। आप आसान उपाय अपना करके अपनी किस्मत के बंद दरवाजों को खोल सकते हैं। मकर संक्रांति की तिथि में हमें पंचशक्ति साधना करनी चाहिए। इसका अवसर हमें प्राप्त होता है जो संपूर्ण वर्ष मनोवांछित फल हमको प्रदान करता है। मकर संक्रांति के दिन पंच शक्ति जो पूजा का विधान है उसमें पंच शक्ति में देवी देवता कौन कौन से आते हैं उसको समझ लीजिए। भगवान गणेश, शिवजी, विष्णु जी, महालक्ष्मी और सूर्य देवता, ये पांच देवता जो है पंचदेव जिन्हें कहा गया, इनकी पूजा आराधना करने का ये विशेष पर्व और त्यौहार होता है। इन सब की संयुक्त रूप से आराधना करना हमारे शास्त्रों में इस तिथि में बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है। पंचशक्ति की साधना से ग्रहों को अपने अनुकूल बनाने का पर्व मकर संक्रांति है। स्नान दान के साथ आप पंचदेव की पूजा करके अपने सोए भाग्य को भी स्थिति में जगा सकते हैं। स्नान का महत्व क्या है इस तिथि में? कहा जाता है कि मकर संक्रांति के दिन गंगा स्नान करने पर सभी कष्टों का निवारण हो जाता है, इसलिए इस दिन दान, तप, जप का विशेष महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन को दिया गया दान विशेष पुण्य देने वाला होता है। मकर संक्रांति का ऐतिहासिक महत्व समझ लेते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान भास्कर अपने पुत्र शनि से मिलने स्वयं उनके घर जाते हैं। चूंकि शनिदेव मकर राशि के स्वामी हैं, अतः इस दिन को मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। महाभारत काल में भीष्म पितामह ने अपनी देह त्यागने के लिए मकर संक्रांति की तिथि का ही चयन किया था। मकर संक्रांति के दिन ही गंगा जी भगीरथ के पीछे पीछे चल करके कपिल मुनि के आश्रम से होकर के सागर में जा मिली थी। मकर संक्रांति से प्रकृति भी करवट बदलती है। इस दिन लोग पतंग भी उड़ाते हैं। उन्मुक्त आकाश में उड़ती पतंगें देख करके स्वतंत्रता का अनुभव होता है। इस दिन में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इस दिन प्रातःकाल उपटन लगा करके तीर्थ के मिश्रित जल से स्नान करना चाहिए। तीर्थ का जल उपलब्ध न होने पर दूध और दही से स्नान करना चाहिए। तीर्थ स्नान या पवित्र नदियों में स्नान करने का महत्व सर्वाधिक होता है। स्नान के उपरांत नित्य कर्म तथा अपने आराध्य देव की पूजा आराधना करें। पुण्य काल में दांत मांजना, कठोर बोलना, फसल तथा वृक्ष का काटना, गाय भैंस का दूध निकालना, इस तरीके के कार्य नहीं करने चाहिए। इस दिन पतंगे उड़ाए जाने का विशेष महत्व होता है। कौन कौन से मंत्रों का जाप आप कर सकते हैं? तो भगवान सूर्य देवता के जो अलग अलग गायत्री मंत्र हैं, गायत्री मंत्र के भी हर देवता के अलग अलग प्रकार होते हैं, तो अलग अलग प्रकार के जो गायत्री मंत्र हैं उनका आप जाप कर सकते हैं। और ख़ासतौर पर जो पंचदेव मैंने आपको बताया, अगर उनके गायत्री मंत्रों का जाप किया जाए तो आपको पंचदेव के पांच गायत्री मंत्र अलग अलग जाप करने पड़ेंगे, उससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। तो सबसे पहला मंत्र ओम तत्पुरुषाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। ओम महादेवाय विद्महे रुद्रमूर्तये धीमहि तन्नो शिवः प्रचोदयात्। ओम श्री विष्णवे च विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इसके बाद सूर्य देवता का मंत्र ओम भास्कराय विद्महे महातेजाय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। तो ये पांच अलग अलग देवताओं के मंत्र हैं, इनका जाप करके आप लाभ ले सकते हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों में मकर संक्रांति का बहुत ही महत्व माना गया है। शास्त्रों के अनुसार देवताओं के छह मास के इस प्रथम दिवस में किए गए उपाय बहुत ही पुण्यदायी होते हैं और इस दिन कुछ विशेष उपायों को करने से भाग्य मजबूत होता है, आरोग्य सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और पितरों का आशीर्वाद पाप प्राप्त होकर के समस्त पापों का नाश स्थिति में आप कर सकते हैं। <clears throat> तो हमारे इन उपायों को करने से हमारे जो भी जाने अनजाने अर्जित पाप कर्म होते हैं उनसे भी हमें मुक्ति मिल जाती है। यदि आप आर्थिक समस्या से जूझ रहे हैं, यानी धन की कमी से आप परेशान हैं, तो ये समय है कि आप छोटा सा उपाय करके अपनी आर्थिक समस्या से मुक्ति पा सके। आपको सिर्फ मकर संक्रांति की रात को यह टोटका करना है। इस टोटके को बहुत ध्यान से समझ लीजिए और इसका लाभ आप जरूर लीजिए। करना यह है कि मकर संक्रांति की रात रात में एकांत में लाल वस्त्र धारण करके, लाल कपड़ा पहन करके बैठ जाएं। सामने दस लक्ष्मी कारक कौड़ियां रख करके एक बड़ा सरसों के तेल का दीपक जला लें। सरसों के तेल के अलावा तिल का तेल या चमेली के तेल का भी प्रयोग किया जा सकता है। और प्रत्येक कौड़ी को सिंदूर से रंग करके हकीक की माला से जो मंत्र मैं बताऊं, इस मंत्र का आपको पांच माला जाप करना है। तो सिंदूर से रंग करके उस कौड़ियों को जो है लक्ष्मी जी के सामने लाल कपड़ा बिछा करके रख दीजिए उन कौड़ियों को, और जो मंत्र मैं आपको बताऊं इस मंत्र का आपको प्रयोग करना है। ये मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं श्रिये फट। इस मंत्र का आपको जाप करना है। इस मंत्र के प्रयोग से लक्ष्मी जी शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं और आपके जीवन में फिर कभी जो है धन की कमी नहीं रहती। और जब आपकी ये साधना पांच माला का जाप पूरा हो जाए तो लक्ष्मी जी की देसी घी के दीपक से आरती कर लीजिए और इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांध करके जिस पर आपने बिछा करके रखा था, इन छोटी सी पोटली बना करके उसको अपने धन रखने के स्थान में तिजोरी वगैरह में आप रख दें या कैश बॉक्स वगैरह में रख दें तो आर्थिक समस्या से आप सदैव मुक्त रहेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे उपाय हैं जिनको करके आप लाभ ले सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति को सभी जातकों को, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, सूर्योदय से पूर्व ही अवश्य उठ जाना चाहिए, यानी अपनी शैया का त्याग करके स्नान आदि अवश्य करके तैयार हो जाना चाहिए। देवी पुराण में उल्लेख मिलता है कि जो व्यक्ति मकर संक्रांति के दिन स्नान नहीं करता वह रोगी और निर्धन बना रहता है। विशेषकर मकर संक्रांति पर तिल मिश्रित जल से स्नान करना अत्यधिक पुण्यदायी बतलाया गया है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन तिल स्नान करने वाला मनुष्य सात जन्मों तक आरोग्यता की प्राप्त को प्राप्त करता है और जातक रूपवान यानी सौंदर्य की प्राप्ति करता है, वह सुंदर बना रहता है और उसे कभी रोग का भय नहीं सताता। तो इस स्थिति में तिल से स्नान करना, तिल को खाना, तिल से हवन करना, तिल का दान करना, ये सारी चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आरोग्यता की कामना करने वाले मनुष्य को चाहिए कि तिल का उपटन बना करके उसे पूरे शरीर पर लगाए, फिर स्नान करके पूरे वर्ष भर स्वास्थ्य लाभ आप प्राप्त कर सकते हैं। इस दिन तीर्थों, मंदिर, देवालयों में देवदर्शन करना, पवित्र नदियों में स्नान करने का विशेष महत्व होता है। मकर संक्रांति के दिन स्नान के बाद भगवान सूर्यदेव की पूजा अवश्य की जानी चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन प्रभु सूर्यदेव को प्रसन्न करने के विशेष उपाय जो हैं वो हमें शास्त्रों में प्राप्त होते हैं और भगवान सूर्यदेव को प्रसन्न करने के उपाय से व्यक्ति की किस्मत के दरवाजे निसंदेह खुल जाते हैं। तो करना क्या होता है कि इस दिन प्रातःकाल स्नान ध्यान करके उगते हुए सूर्य को तांबे के लोटे से जल देना है। जल में कुमकुम, अक्षत, तिल, काले तिल, लाल रंग के फूल और कुछ मीठा, चीनी, शहद या गुड़ का एक टुकड़ा थोड़ा सा आपको वो जरूर डाल करके उससे आपको अर्घ देना है। अर्घ देते समय ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप जरूर करते रहें या फिर गायत्री मंत्र का उच्चारण करते रहें। इस प्रकार सूर्य देवता को अर्घ देने से मन की सभी इच्छाएं जो हैं, मनोकामनाएं जो हैं वो पूर्ण हो जाती हैं। मकर संक्रांति के दिन दान का विशेष महत्व है। हमारे शास्त्रों के अनुसार इस दिन किए गए दान का सहस्त्रों गुना पुण्य प्राप्त होता है। इस दिन कंबल, गर्म वस्त्र, घी, दाल चावल की कच्ची खिचड़ी और तिल आदि का विशेष दान करना विशेष रूप से शुभ फलदायी होता है। विष्णु धर्म सूत्र के अनुसार मकर संक्रांति के दिन तिल का अधिक से अधिक प्रयोग करना चाहिए। पितरों की शांति हेतु जलयुक्त तिल से आपको उनका तर्पण करना होता है। आरोग्य, सुख और समृद्धि के लिए तिल का प्रयोग, तिल के जल से स्नान करना, तिल का दान करना, तिल का भोजन करना, तिल से हवन करना बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया। इस दिन स्नान से पूर्व जो है तिल के तेल की मालिश शरीर पे करना चाहिए या फिर तिल के तिल से बना हुआ उपटन लगा करके अगर आप स्नान करते हैं तो समस्त ज्ञात अज्ञात पुण्य जो है वो नष्ट हो जाते हैं। इस दिन गरीबों को यथासंभव भोजन करवाने से उस घर में कभी भी अन्न और धन की कमी नहीं रहती जो व्यक्ति ऐसे कर्म करता है। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन गुड़ और कच्चे चावल बहते हुए जल में प्रवाहित करना बहुत ही शुभ माना गया है। इस दिन खिचड़ी, तिल गुड़ और पके हुए चावल में गुड़ और दूध मिलाकर के खाने से भगवान सूर्य देव बहुत जल्दी ही प्रसन्न होते हैं। तो जिनकी कुंडली में सूर्य का दोष हो उन्हें यह उपाय जरूर करना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन साफ लाल कपड़े में गेहूं और गुड़ बांध करके किसी जरूरतमंद अथवा ब्राह्मण को दान देने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं निश्चित ही पूर्ण होती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चूंकि तांबा सूर्य की धातु है, अतः मकर संक्रांति के दिन तांबे का सिक्का या तांबे का चौकोर टुकड़ा बहते हुए जल में प्रवाहित करने से कुंडली में स्थित सूर्य के दोष जो हैं वह समाप्त होते हैं। तिल युक्त जल, जल जो है पितरों को देना, अग्नि में तिल से हवन करना, तिल खाना और खिलाना और तिल का दान करना अनन्य पुण्य की प्राप्ति कराता है। मकर संक्रांति के दिन पितरों के लिए तर्पण करने का विधान है। इस दिन भगवान सूर्य को जल देने के पश्चात अपने पितरों को भी उनका स्मरण करते हुए तिल युक्त जल देने से पितृ प्रसन्न होते हैं और जातक पर उसके पितरों का सदैव कृपा आशीर्वाद जो है, शुभाशीष जो है वो बना रहता है। इस दिन राजा भगीरथी ने अपने पूर्वजों का तर्पण कर उनकी आत्माओं की तृप्त को तृप्त किया था तथा इस दिन पितरों के निमित्त किए गए तर्पण से पितृ बहुत जल्दी ही प्रसन्न होते हैं। उनके आशीर्वाद से जीवन में कोई भी संकट नहीं रहता, हर तरह के सुखों की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति के दिन सुबह जल्दी उठ करके स्नान आदि करने के बाद पूर्व दिशा में मुख करके कुश के आसन पर बैठ जाएं और फिर अपने सामने चौकी बिछा करके चौकी पर सफेद वस्त्र बिछाएं और उसके ऊपर सूर्य देव का चित्र या प्रतिमा या सूर्य यंत्र को स्थापित करें। इसके बाद सूर्य देवता का पंचोपचार पूजन करने के बाद सूर्य देवता को गुड़ का भोग लगाएं। पूजन में लाल फूल का उपयोग आप अवश्य करें। इसके बाद लाल चंदन की माला से जो मंत्र मैं आपको बताऊं उस मंत्र का कम से कम पांच माला जाप करना चाहिए, आपको फायदा अवश्य मिलता है। तो आपको दो मंत्र बता रहा हूं, इन दोनों में से किसी भी मंत्र का प्रयोग आप कर सकते हैं, किसी भी एक मंत्र का कर सकते हैं और आपका सामर्थ्य है, आपकी श्रद्धा है, आप चाहते हैं तो दोनों के दोनों भी कर सकते हैं। तो पहला मंत्र है ओम भास्कराय नमः, दूसरा मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। इन दोनों में से किसी भी एक का प्रयोग किया जा सकता है और आपके पास समय है, आपके पास सामर्थ्य है, आप चाहते हैं तो आप दोनों ही मंत्रों का प्रयोग कर सकते हैं।
भगवान सूर्य की सदैव कृपा प्राप्त करने के लिए इन मंत्रों का प्रयोग आप जो है मकर संक्रांति से आरंभ करके प्रत्येक रविवार को अवश्य करें। ऐसा करने से यदि किसी जातक की कुंडली में सूर्य का दोष होगा तो उसका प्रभाव कम होगा और शुभ फलों की प्राप्ति आपको अवश्य ही होगी। प्रायश्चित करने के लिए भी ये दिन बहुत ही उत्तम माना गया है। मकर संक्रांति के दिन भगवान शंकर के सामने हाथों में काले तिल और गंगा जल लेकर के संकल्प करना चाहिए और अपनी गलतियों के लिए क्षमा याचना प्रार्थना उनसे करनी चाहिए। निश्चित रूप से भगवान गलतियों को क्षमा करेंगे और मनोवांछित फल की प्राप्ति आपको अवश्य होगी। मकर संक्रांति के दिन गौ माता को तिल मिली हुई खिचड़ी खिलाने से शनि ग्रह और सभी ग्रहों के अशुभ प्रभावों में कमी आती है। गौ माता को इस दिन खिचड़ी के साथ जो भी वस्तु खिलाई जाती है उस ग्रह से संबंधित पीड़ा अवश्य ही कम हो जाती है। इसलिए हर जातक को दान के साथ साथ गाय को खिचड़ी इस दिन अवश्य खिलानी चाहिए। <clears throat> मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन शुद्ध घी और कंबल का दान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और पितरों को इससे मुक्ति मिलती है। अगर वो कुछ कष्ट पा रहे हो तो उनका भी उद्धार हो जाता है। ध्यान ये रखना चाहिए क्योंकि हिंदू धर्म संस्कृति में मकर संक्रांति का विशेष महत्व है, अतः हर व्यक्ति को अपने जीवन में सभी अस्थिरताओं को दूर करने के लिए और जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति के लिए इस दिन अपने सामर्थ्य अनुसार जप तप दान पुण्य अवश्य ही करना चाहिए। इस शुभ अवसर को किसी को भी कतई यूं ही गंवाना नहीं चाहिए, इस तिथि को यूं ही बेकार नहीं जाने देना चाहिए। कुछ न कुछ पुण्य के लिए उपाय आपको इस तिथि में जरूर करने चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि छोटे-छोटे उपाय, सरल टोटके जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होते हैं, ये निश्चित ही पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो उनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि मकर संक्रांति का पर्व आपके जीवन में ढेरों खुशियां और सफलता लेकर के आए। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय हो सूर्य देवता की।
नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और व्हाट्सएप के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे व्हाट्सएप अवेलेबल है, आप व्हाट्सएप करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और व्हाट्सअप करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।